हेलो डियर लर्नर्स, आप में से जो भी कैंडिडेट्स आने वाले मंथ्स में किसी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में अपीयर करेंगे, चाहे वो एसएससी का एग्ज़ाम हो सकता है, डिफेंस एग्ज़ाम्स हो सकते हैं या बैंकिंग के एग्ज़ाम्स हो सकते हैं, कुल मिला के कोई भी ऐसा एग्ज़ाम जिसमें आपको इंग्लिश के क्वेश्चन सॉल्व करने होते हैं, जिसमें इंग्लिश का सिलेबस है और इंग्लिश आपके लिए एक मैटर ऑफ कंसर्न है, इंग्लिश की आप अच्छी तैयारी करना चाहते हैं जिससे कि इंग्लिश आपको समझ में भी आए, पढ़ें तो कुछ याद हो, समझ में आए, प्रैक्टिस करें तो अच्छे नंबर्स आए, एग्ज़ाम में अच्छी परफॉर्मेंस हो और जिससे कि सिलेक्शन जो है वो हो पाए। तो इंग्लिश की अगर आप अच्छी तैयारी करना चाहते हैं तो हम आपके लिए लेकर आए हैं एक कंप्लीट सिलेबस का बैच कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के सिलेबस के लिए। बैच का नाम है एनकॉम प्रो। तो जैसा कि मैंने आपको बताया, इसमें हम कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए जो ऑब्जेक्टिव जनरल इंग्लिश का सिलेबस होता है उसको कवर करेंगे complete. Vocab section, grammar section, reading comprehension section, doubt classes and साथ ही साथ में जो लाइव मीटिंग्स होती हैं जैसे गूगल मीट या जूम, उसके थ्रू काउंसलिंग सेशंस भी आपके हुआ करेंगे। ये सारे इस बैच में, इस कोर्स में इंक्लूडेड हैं। सिलेबस जो है वो बेसिक टू एडवांस लेवल चलेगा, जिससे कि जो लैंग्वेज के फंडामेंटल्स होते हैं, इंग्लिश के बेसिक्स होते हैं, जो हमें पहले आने चाहिए जब हम कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की तैयारी करना शुरू करते हैं। तो जो कंपटीशन का सिलेबस है उसको बेहतर समझने के लिए पहले उस सब्जेक्ट के बेसिक्स फंडामेंटल्स हमारे क्लियर होने चाहिए। जब हमारे बेसिक फंडामेंटल्स क्लियर होते हैं तो हम उस सब्जेक्ट के सिलेबस को अच्छा समझ पाते हैं और जल्दी वो हमें ध्यान में आता है, याद रहता है और हम उसको ज़रूरत पड़ने पर नए क्वेश्चंस जो होते हैं एकदम से हमारे सामने आ जाते हैं, उनको भी हम सॉल्व कर पाते हैं समझ के। तो सिलेबस इसका बेसिक टू एडवांस्ड होगा। और बैच की जो जानकारी है मैं आपको देता हूँ। देखिए, बैच का नाम है एनकॉम प्रो, जैसा कि मैंने आपको बताया। ये बैच जो है basic to advance level cover करेगा ऑब्जेक्टिव जनरल इंग्लिश का, जो हमारे डिफरेंट कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स होते हैं उन सब के लिए। ये हो गया। सिलेबस में जो कंपटीशन का सिलेबस होता है, बेसिक ग्रामर है। ग्रामर फंडामेंटल्स का मतलब है बेसिक ग्रामर। जो बेसिक ग्रामर है, जैसे आप जब कोई लैंग्वेज सीखना शुरू करते हैं तो उसमें चाहे आपको वोकैब सीखनी हो, चाहे आपको उसमें रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन का सेक्शन जो है वो सीखना हो, जिसमें अनसीन पैसेज आते हैं, क्लोज टेस्ट आते हैं, सेंटेंस अरेंजमेंट के क्वेश्चंस आते हैं, और चाहे आपको ग्रामर के कॉन्सेप्ट्स और उनके यूजेस सीखने हो, जब तक आपको लैंग्वेज के बेसिक टर्म्स नहीं पता होंगे, लैंग्वेज की आपको उस सब्जेक्ट की बेसिक जानकारी नहीं होगी, तब तक आप ना अच्छे से वोकैब सीख पाओगे, रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन तो भूल ही जाइए उस कंडीशन में कि कुछ सीख पाओगे। ग्रामर में भी दिक्कत होगी। ज़्यादातर चीज़ें आपको याद करने के लिए मतलब कोशिश करनी पड़ेगी अगर बेसिक्स क्लियर नहीं है तो। तो इस सिलेबस में हम सबसे पहले तो आपके जो इंग्लिश के बेसिक्स हैं उनको कवर करेंगे, उनको क्लियर करेंगे, बहुत डिटेल में पढ़ेंगे और उनकी प्रैक्टिस करेंगे। फिर उसके बाद जो कंपटीशन का सिलेबस है प्रॉपर उस पर आएंगे, जिससे कि हम चीज़ों को समझ पाएँ, हमें उनको रटना ना पड़े। और अगर हम अपना समय दे रहे हैं चीज़ों को सीखने में, नोट्स बना रहे हैं, तो उससे जितना फ़ायदा होना चाहिए उतना फ़ायदा हमें हो। तो जो ग्रामर के फंडामेंटल्स हैं वो सबसे पहले, उसके बाद में जो कंपटीशन के लिए ग्रामर के सिलेबस है, जो कॉन्सेप्ट्स हैं, जो ट्रिकी यूजेस हैं, एडवांस कॉन्सेप्ट्स वगैरह लैंग्वेज के हैं, जिन पर बेस्ड पेपर में क्वेश्चंस आते हैं, वो सब हम चैप्टर वाइज उनको कवर करेंगे। इंपॉर्टेंट वोकेबलरी है, फ्रेजल वर्ब्स हैं, कंफ्यूजिंग वर्ड्स हैं, इडियम्स एंड फ्रेजेस हैं, एंटोनिम सिनोनिम्स हैं, ये सब इसमें कवर होंगे। और रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन की practice, P Q R S, unseen passages, cloze test, sentence arrangements, even जो वर्ड अरेंजमेंट्स होते हैं, जैसे आपने देखे होंगे NDA के और CDS के एग्जाम्स होते हैं, उनमें वर्ड अरेंजमेंट के क्वेश्चंस आते हैं कि आपको डिफरेंट वर्ड्स दे रखे हैं, उन वर्ड्स को अरेंज करके सेंटेंसेस बनाने। तो इस तरीके से मतलब जो कंपटीशन का कंप्लीट सिलेबस है वो इसमें कवर है। और जैसे कि मैंने आपको बता भी दिया कि हम शुरुआत करेंगे सबसे पहले एसेक फंडामेंटल से। जो फंडामेंटल्स का हमारा सिलेबस है सबसे पहले हम उसको सीखेंगे, उसको पढ़ेंगे, प्रैक्टिस करेंगे उसकी, उसके टेस्ट सॉल्व करेंगे और फिर उसके बाद में आगे बढ़ेंगे। जब आप इस कोर्स को ज्वाइन करोगे तो हमने न्यू फंडामेंटल वीडियोस रिकॉर्ड किए हैं। तो वो जो न्यू फंडामेंटल्स हैं, जो हमारे अपडेटेड फंडामेंटल वीडियोस हैं, वो जब आप कोर्स को ज्वाइन करोगे उसी समय आपको अवेलेबल होंगे। वो उतना पार्ट जो सिलेबस का है वो रिकॉर्डेड है। तो फंडामेंटल्स के कुछ वीडियोस हैं, जैसे ही आप कोर्स को ज्वाइन करेंगे उसी समय आपको उनके एक्सेस मिल जाएगी और आपको वो जो हमारे न्यू फंडामेंटल वीडियोज हैं सबसे पहले वही देखने हैं और उस सीक्वेंस में देखने हैं जिस सीक्वेंस में वो हैं। फिर हम उन वीडियोस पर based practice questions live classes में डिस्कस करेंगे। यहाँ से शुरुआत होगी। तो ये आपके कोर्स में इंक्लूडेड है। साथ ही साथ में जो भी आपके लेक्चर्स होंगे, प्रैक्टिस होंगे, जो भी होंगे, उन सारे चीज़ों के जो पीडीएफ्स हैं, असाइनमेंट्स हैं, वो आपको अवेलेबल होंगे। चैप्टर एंड होने पे डाउट डिस्कशन सेशन होते हैं। जब भी कोई चैप्टर एंड होता है, ये हमेशा होता है, जब कोई चैप्टर एंड होता है, कंप्लीट होता है, तो उस चैप्टर के कंप्लीट होने पे, मान लीजिए कोई एक लेक्चर है फाइव, फाइव या सिक्स लेक्चर्स में कंप्लीट हुआ, तो जब वो चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा फिर हम उसकी एक प्रैक्टिस क्लास रखते हैं जिसमें हम उस चैप्टर के पर बेस्ड क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करते हैं। अब फिर उस प्रैक्टिस क्लास के बाद में एक डाउट क्लास होती है कि भाई प्रैक्टिस क्लास होने के बाद में और जो लेक्चर्स हैं चैप्टर के उनको पढ़ने के बाद में भी अगर आपका कोई डाउट या कन्फ्यूजन बचा रह गया तो वो आप हमारे साथ शेयर कीजिए व्हाट्सएप पर, फिर हम उसको लाइव क्लास में डिस्कस करेंगे। लाइव डाउट की क्लासेस होती हैं।
रेगुलर टेस्ट एंड प्रैक्टिस के लिए आपको कंटेंट मिलेगा कि आप डेली बेसिक लेवल से स्टार्ट करके उसको एडवांस लेवल की तरफ ले जाएंगे। आपके साथ रेगुलर टेस्ट शेयर किए जाएंगे कि आपको उनको देना है। शुरुआत हम करेंगे वीकली टेस्ट, हर वीक एक टेस्ट कंडक्ट करवाएंगे 50 मार्क्स का, जिसमें आपको अटेम्प्ट करना होगा और आपका इवेल्युएशन होता रहेगा कि जब हमने कोर्स ज्वाइन किया था तब हम कितना परफॉर्म कर रहे थे, तब हमारी अंडरस्टैंडिंग कितनी अच्छी थी, अब जब हमने 2 महीने 3 महीने पढ़ लिया है या जब हमारा कोर्स कंप्लीट होने पे आ गया तो हम कहाँ तक पहुँचे हैं। पहले हमारे 25 में से 17 मार्क्स आते थे, 23 आते थे, 30 आते थे, अब हमारे 46, 47, 48 आते हैं, 45 के आसपास हम पहुँचे कि नहीं पहुँचे, ये उससे आपका इवेल्युएशन होता रहेगा। नई हमने एक्सटेंसिव एक्सरसाइजेस कंपटीशन के एग्जाम्स को ध्यान में रखते हुए बनाई है, वो सारी एक्सरसाइजेज आपको बैच में करवाई जाएंगी। और साथ ही साथ में जैसे मैंने आपको बताया कि जैसे गूगल मीट है या जूम है, इन ऐप्स के थ्रू जिसमें बच्चे अपना बोलकर बात कर पाएँ, डिस्कशन कर पाएँ, ठीक है। इस तरीके से हम लाइव काउंसलिंग सेशंस भी आपको देंगे जिसमें आप अपना तैयारी से रिलेटेड कोई जानकारी हमारे साथ शेयर करना चाहते हो या कुछ पूछना चाहते हो तो वो भी आप पूछ सकते हो। ऑफलाइन क्लासेस में ये बातें बच्चे क्लास में ही सर से पूछ लेते हैं, लेक्चर हुआ उसके बाद में ऑफिस में जाकर सर से मिल लिया और डिस्कशन कर लिया, ऐसा हो जाता है। ऑनलाइन में ऐसा कुछ होता नहीं है, तो हम ऑनलाइन में इस तरीके से अब इंट्रोड्यूस कर रहे हैं इसी बैच से कि लाइव मीटिंग्स जो होती हैं वो रखी जाए, जिससे बच्चे कई बातें होती हैं वो लिख नहीं पाते, ठीक है, या उनके जो अनुभव होते हैं वो उनको मतलब they can't put their feelings in words, sometimes it happens. तो उसके लिए लाइव मीटिंग्स होंगी, उनमें आप अपनी बात कह सकते हैं, क्या आपकी तैयारी में दिक्कत आ रही है और आप क्या चाहते हैं, क्या आपके अनुभव है, वो शेयर कर सकते हैं। एक तरीके से काउंसलिंग सेशंस होंगे, ये सब इस बैच में इंक्लूडेड है। बैच के टाइमिंग की अगर हम बात कर लें, शेड्यूल की बात कर लें, तो लाइव क्लासेस आपकी हुआ करेंगी 6 P M to 7:30 P M, one and half hours की क्लासेस होंगी, Monday to Friday. Regular batch है, अल्टरनेट डेज का बैच नहीं है, रेगुलर क्लासेस होंगी, मंडे टू फ्राइडे क्लासेस होंगी। सैटरडे को हम लोग प्रैक्टिस किया करेंगे, जैसे मैंने आपको बताया कि सैटरडे को हम एक टेस्ट करवाएंगे और उस टेस्ट को डिस्कशन करेंगे। तो सैटरडे रेगुलर क्लासेस ना होके रेगुलर क्लासेस कोर्स की होंगी Monday to Friday, Saturday practice day होगा, उस दिन प्रैक्टिस और टेस्ट होगा। एटीन्थ दिसंबर से आपकी क्लासेस स्टार्ट हो रही हैं, लाइव क्लासेस इस बैच की 18 दिसंबर से स्टार्ट हो जाएंगी। और ओरिएंटेशन क्लास जो है कि हमें किस तरीके से पढ़ाई करनी है, कौन सी बुक्स पढ़नी है, कौन से कैसे नोट्स बनाने हैं, किस पार्ट को सिलेबस के पहले करना है, किसको बाद में करना है, ठीक है। तो आपको कुछ ऐसी टिप्स बता दी जाएंगी जो आपको अभी से शुरू कर देनी है। तो ओरिएंटेशन क्लास जो है वो आपकी वो इलेवेंथ ऑफ दिसंबर को है, इलेवेंथ ऑफ दिसंबर वो आपकी ओरिएंटेशन क्लास है। और प्रॉपर सिलेबस की क्लासेस जो हैं, लेक्चर जो हैं, वो आपके स्टार्ट हो जाएंगे अठारह, एटीन्थ ऑफ दिसंबर से, ये ध्यान रखना है।
कोर्स को चूंकि रेगुलर क्लासेस है, वन एंड हाफ आवर्स के रेगुलर क्लासेस होंगी, तो कोर्स हम फोर टू फाइव मंथ्स में कंप्लीट सिलेबस कवर कर लेंगे। और हमने यहाँ पे फाइव मंथ्स इसीलिए लिख भी दिया है। तो मैक्सिमम फाइव मंथ्स में आपका पूरा सिलेबस कंप्लीट हो जाएगा, including vocab and reading comprehension section, और ट्वेल्व मंथ्स की आपकी वैलिडिटी होगी। ये जो आप पढ़ेंगे ये वीडियोस आपके पास अवेलेबल रहेंगे नोट्स बनाने के लिए, रिवीजन के लिए, देखने के लिए एक साल तक, वन ईयर की वैलिडिटी है। इन केस कोई आप, जैसे कि कॉमन है आज के टाइम में, जैसे कि अगर आप कोई लाइव लेक्चर मिस कर जाते हैं, किसी कारण से नहीं अटेंड कर पाते हैं, तो उस लेक्चर का वीओडी अवेलेबल रहेगा ऐप पर, जिसको आप एक साल तक कभी भी देख सकते हैं। तो आपके कोर्स की वैलिडिटी वन ईयर है, लेकिन जो हमारा सिलेबस है लाइव लेक्चर्स के थ्रू उसको हम फाइव मंथ्स में कंप्लीट करेंगे। अब काम की बात कर लेते हैं, फीस वगैरह की, बैच की फीस क्या है, ऐसा कुछ। तो फीस अभी हमारे कंपटीशन जो एनकॉम बैचेस होते हैं उनकी सारे बच्चों को पता है कि फिक्स फीस सिक्स थाउजेंड होती है। अभी फ़िलहाल में जब तक आपकी लाइव क्लासेस नहीं स्टार्ट हो रही हैं तब तक फीस में हमने डिस्काउंट दे रखा है, तो आप इस बैच को ज्वाइन कर सकते हैं फोर थाउजेंड में। Once live classes start the fees will be revised. Live classes start हो जाएंगी, उसके बाद में फीस को रिवाइज कर दिया जाएगा। अभी फिलहाल में डिस्काउंटेड फीस फोर थाउजेंड है इस बैच को ज्वाइन करने के लिए। क्लासेस हमारा एंड्रॉयड एप्लीकेशन है एसेक लाइव, उस पर होती हैं। ये कोर्स उस ऐप पर ही है अवेलेबल, उसी पर आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं। फिर से मैं आपको बता देता हूँ, जैसे ही आप कोर्स को ज्वाइन करेंगे एसेक फंडामेंटल के वीडियोस की एक्सेस आपको मिल जाएगी। वो वीडियोस आपको उसी सेक्शन में, उसी सीक्वेंस में देखने शुरू कर देने जिस सीक्वेंस में वो हैं। अब फिर हम शुरुआत करेंगे सिलेबस की उन वीडियोस पर प्रैक्टिस क्लासेस से। ऐप को डाउनलोड करने का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी है, नहीं तो आप गूगल प्ले स्टोर पर भी ऐप को सर्च करके डाउनलोड कर सकते हैं। इन केस कोर्स से रिलेटेड, बैच से रिलेटेड आपकी कोई क्वेरी है जो आप हमारे साथ पहले डिस्कस करना चाहते हैं बैच ज्वाइन करने से, तो ये हमारे कॉन्टैक्ट नंबर्स हैं जिन पर आप हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। ये ऑफिस का नंबर है, दुरानी सर के पास रहता है, आप इस पर कॉल भी कर सकते हैं ऑफिस टाइम में, और नहीं तो आप व्हाट्सअप मैसेज भी ड्रॉप कर सकते हैं। ये मेरा व्हाट्सअप नंबर है, आप व्हाट्सअप मैसेज के थ्रू मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं इस नंबर पर। कॉल ना करें, अच्छा रहेगा। आप व्हाट्सअप मैसेज ड्रॉप कर दीजिए, आई सर्टेनली रिप्लाई, मैं ज़रूरी रिप्लाई कर दूंगा। Double nine triple one nine one nine five nine my WhatsApp number.
तो हो जाइए इंग्लिश सीखने के लिए तैयार। और जो आपके इंग्लिश से रिलेटेड डाउट्स हैं, कन्फ्यूजन्स हैं, जो हमारे एप्रीहेंशंस होते हैं कि इंग्लिश बहुत मुश्किल है, इसमें रूल्स बहुत ज़्यादा होते हैं, पढ़ो बहुत ज़्यादा याद नहीं होता, ऐसा कुछ नहीं होगा। इंग्लिश समझ में भी आएगी, इंग्लिश याद भी रहेगी, इंग्लिश में नए क्वेश्चंस आ जाने पर भी, नए सेंटेंसेस आ जाने पर भी देखकर आप घबराओगे नहीं, आपको ईजिली समझ में आएगा क्या करना है और आप उसको कर भी पाओगे। और धीरे धीरे इंप्रूवमेंट होगा, लेकिन जो इंप्रूवमेंट होगा वो स्टेडी होगा, वो ड्विंडल नहीं करेगा। ऐसा नहीं होगा किसी एक टेस्ट में तो अच्छे नंबर आ गए फिर दोबारा में खराब आ गए, ऐसा नहीं होता। जब हम चीज़ों को समझ कर सीखते हैं, रटते नहीं है, याद नहीं करते हैं, तो जो हमारी ग्रोथ होती है वो शुरुआत में स्लो होती है, लेकिन बाद में वो बहुत रैपिड हो जाती है, बहुत तेज़ हो जाती है और वो स्टेडी होती है। वो इम्प्रूवमेंट जो हमारी होती है वो स्टेडी होती है, वो टिकाऊ होती है, क्योंकि वो तुक्का नहीं है, क्योंकि वो रूल नहीं है, वो हमारी समझ डेवलप हो गई है लैंग्वेज को लेकर, चीज़ें हमें समझ में आने लग गई, हमारे कैलकुलेशंस काम कर रहे हैं, ठीक है, हमारा दिमाग काम कर रहा है चीज़ों को समझने में, सॉल्व करने में। तो अगर इंग्लिश को लेकर आपको कोई डाउट है और आपको लगता है कि इंग्लिश आपके लिए एक मैटर ऑफ कंसर्न है, चिंता का विषय है, ठीक है, जिस पे आपको ध्यान देना है, एक्स्ट्रा मेहनत की ज़रूरत है, उस पर कोई आपको पर्सनल गाइडेंस और काउंसलिंग और कोचिंग की ज़रूरत है, तो ये प्रोग्राम आपके लिए ही है। तो हो जाइए तैयार इंग्लिश सीखने के लिए और करते हैं बढ़िया, इस बार लेते हैं सिलेक्शन। तो मिलते हैं बैच में आपको लाइव क्लास में। Thank you, bye bye.